तो आप सभी साथियों को बहुत बहुत नमस्कार। हर हर महादेव बोलिए गजानंद महाराज की, लंबोदर महाराज की,
जय।
शंकर भगवान की, माता पार्वती की,
जय। जय।
सियावर रामचंद्र की,
जय।
राधे रानी सरकार की,
जय।
पवन सूत हनुमान की, गंगा मैया की, नर्मदा मैया की, अपने मात पिता की, गौ माता की, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, विश्व का
जय। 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 नाश हो। कल्याण।
ओम नमो पार्वती फतेह हर हर महादेव।
महादेव।
वाह, ये हुई ना बात। तो अभी हम लोग का फेस्टिवल सीजन चल रहा है, भक्ति और आस्था, जिससे हम पंच तत्वों से हम लोग बने हैं, इसमें एक आस्था का केंद्र होता है और इसको हम लोग बहुत अच्छे से मानते हैं क्योंकि उनसे हमें प्रेरणा मिलती है और ऊर्जा स्रोत मिलता है और उससे हमको विश्व के कल्याण के लिए सामर्थ्य शक्ति इकट्ठा करते हैं और आपसी सौहार्द बना रहे, सुख शांति समृद्धि खुशहाली रिद्धि सिद्धि सभी के लिए शुभकामनाएं करते हैं और ये प्रार्थना करते हैं भगवान से कि भगवान मुझे ऐसी दृष्टि देना, ऐसा सोच विचार देना, ऐसी शक्ति देना कि मैं सही काम कर सकूं, किसी का अहित न हो मेरे काम से और अ, हमेशा धर्म की विजय हो, धर्म को हम ऊंचा रख पाएँ और जो कल्याण के लिए जो काम कर रहे हैं उसको ऊपर रख पाएँ। तो इस आस्था के साथ हम लोग त्यौहार मनाते हैं और यकीन मानिए, आप देखिएगा त्योहारों की शुरुआत हो गई है, इसके बाद तो आपको पता भी नहीं चलेगा कैसे दिसंबर आ गया है ना। है ना, मानते हैं ना अनुराग जी? <clears throat> बहुत दिनों बाद मिले हैं अनुराग जी, हैं। समय कैसे गुजर जाएगा पता ही नहीं चलेगा, है अनुराग जी?
नमस्ते सर।
नमस्ते। हैं, खुशी वाली रात सोता कौन है और दुखों वाली रात जो है पता ही नहीं चलता कितना है, हैं। तो सवाल खुशी वाला टाइम अभी आए ना तो पता भी नहीं चलेगा कितनी जल्दी गुजर जाएगा।
सही बात।
हम्म,
हाँ, अक्टूबर नवंबर तक का टाइम पता नहीं पड़ता है।
पता ही नहीं पड़ता है। तभी आप आप लोगों ने बढ़िया सा एक गीत सुना है, शंकर नंदन हो दुष्ट निकंदन हो, हे गजवंदन हो, हे गजवंदन। सबसे पहले तेरी पूजा, तुझसे बढ़कर कोई न दूजा। तूने सबको ज्ञान दिया, गणपति बप्पा मोरिया, गणपति बप्पा मोरिया। तो ज्ञान के देवता के रूप में सबसे पहले पूजे जाने वाले भगवान के रूप में गणपति भगवान को आप पूज रहे होंगे, अपने घर में बुलाए होंगे, उनका पूजा आराधना कर रहे होंगे और हम अपने आसपास विश्व के कल्याण के लिए, रिद्धि सिद्धि घर लाने के लिए, सुख समृद्धि शांति खुशहाली हरियाली लाने के लिए आप पूजा पाठ कर रहे होंगे। आज आ, कुछ साथियों को पता नहीं होगा, लेकिन अभी सेशन के माध्यम से पता चल गया कि आज एग्जामिनेशन हुआ था कांगड़ा कोऑपरेटिव बैंक का। तो ये जो बैंक के एग्जामिनेशन है आईबीपीएस सेट करता है, इसीलिए आपको ये सेशन जो है एक आपको एक टॉर्च दिखाएगा कि कैसे कैसे सवाल आएँगे आपके एग्जामिनेशन में और कैसे कैसे सवाल आज एग्जामिनेशन में आए। आज 8 सितंबर 2024 आज कांगड़ा कोऑपरेटिव बैंक का प्रमोशन एग्जाम हुआ। उसमें आज जो डिस्कशन करेंगे हम Clerical टू ऑफिसर के सवाल डिस्कशन करेंगे। अभी बहुत सारे हमारे जो साथी, वैसे कम ही साथी जुड़े थे, लेकिन जिन्होंने भी सवाल भेजे हैं <clears throat> काफ़ी सवाल भेज दिए हम, हमारे पास चालीस एक सवाल भेज दिए हैं। तो देखते हैं आधे घंटे में जितने सवाल के डिस्कशन होंगे हम लोग करेंगे, नहीं तो बाकी सवाल जो है हम लोग कल डिस्कस कर लेंगे। और ये सवाल जो है आपको टॉपिक भी बताएँगे कि किस टॉपिक को हमें पढ़ना है, साथ ही साथ उस सवाल को पूरा जो है आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एग्जामिनेशन में हूबहू ये सवाल आएँगे। तो चलिए हम लिए चलते हैं। पहला सवाल आज ही आया है, ताज़ा है, एकदम ही फ्रेश सवाल है और ये आपको जो है आपको ये सवाल जो है फ्रेश तरीके से फ्रिज में रखना पड़ेगा जब तक तो आपका एग्जामिनेशन ना हो जाए। तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर, how many digit in L E I code? L E I code में कितने डिजिट होते हैं? अनुराग जी, ये एल ई आई क्या होता है? एल ई आई जानते हैं, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? <clears throat>
नहीं सर, इसका नहीं पता।
ये अभी बार पिछले साल से जो है ना ये आ रहा है, एल ई आई जो है ना, और ये फुल फॉर्म भी पूछता है एल ई आई का, और ये ज़्यादातर अभी इसका थ्रेशोल्ड लिमिट भी पूछता है। एल ई आई का फुल फॉर्म होता है the legal entity identifier. क्या होता है अनुराग जी? <clears throat>
Legal entity identifier.
हाँ, क्या होता है जो एंटिटी होते हैं वो लीगल है कि नहीं, उनके लिए एक आइडेंटिफिकेशन कोड होता है। जब ये एंटिटी जो हैं ट्रांजेक्शन्स करते हैं, फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन करते हैं और वर्ल्ड वाइड ट्रांजेक्शन करते हैं, तो उनकी एक आइडेंटिफिकेशन कोड होता है जो यूनिक कोड होता है। और ये करेक्टर जो जो डिजिट जो होता है ये अल्फा न्यूमेरिकल डिजिट में होते हैं और ट्वेंटी डिजिट्स में होते हैं। तो इसको स्क्रीन को देख के भी हमारे सभी साथी जान गए होंगे कि यहाँ पर जो है आप लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर कोड है जो 20 डिजिट का होता है और ये आइडेंटिफायर जो होते हैं ये अल्फा न्यूमेरिकल होते हैं और इनको जो है यूनिक नंबर है जिससे कि पार्टी आइडेंटिफाई होते हैं ताकि वो क्रॉस बॉर्डर या वर्ल्ड वाइड ट्रांजेक्शन करते हैं ना, तो उनको पहचाना जा जाता है। So the legal entity identifier is a 20 character alpha numerical code used to unique identified parties to financial transaction worldwide. इसमें एक
सर इसका मिनिमम मिनिमम ट्रांजैक्शन कितना होता है सर इसका?
इसमें क्या होता है, आरटीजीएस एनईएफटी अगर कोई लीगल एंटिटी जो होता है, अगर वो 50 करोड़ का आरटीजीएस एनईएफटी करता है तो उसको ये नंबर लेना होता है। और आ, इसका जो 50 करोड़ रुपए का अगर कोई आरटीजीएस एनईएफटी करता है तो इसको मैंडेटरी है, इसको लेना है। और बाकी अलग उसके मिनिमम पाँच करोड़ भी है, जो मान लीजिए आप अगर सिंगल पेमेंट ट्रांजेक्शन करता है और वो पचास करोड़ और उससे ऊपर क्या है, चाहे वो नॉन इंडिविजुअल एंटिटी है, अगर वो रेमिट कर रहा है तो उस बेनिफिशरी को लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर नंबर लेना होगा। ये थ्रेशोल्ड लिमिट ये ज़्यादातर दो तीन सवाल पूछ रहा है। एक सवाल ये जो मैं अभी बताया स्क्रीन पर है, ट्वेंटी डिजिट का नंबर है, ये दो तीन बार पूछ लिया। दूसरा एल ई आई का फुल फॉर्म, जिसको फुल फॉर्म हमारे साथी जो हैं लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर कहते हैं, ये पूछ रहा है अनुराग जी 2022 से। एक्चुअल में हुआ क्या, 31 अक्टूबर 2022 को ये अपडेटेड सर्कुलर आया जिसमें कि इसमें ट्रांजेक्शन्स के लिए थ्रेशोल्ड लिमिट को अपडेट किया गया। यहाँ पर ट्रांजेक्शन अगर पचास करोड़ या उससे ऊपर क्या होता है सिंगल पेमेंट ट्रांजेक्शन, तो आरटीजीएस एनईएफटी के थ्रू तो उनको एंटिटी आइडेंटिफायर लेना पड़ेगा, आइडेंटिटी कोड। ये रिजर्व बैंक जारी करता है, रिकॉग्नाइज करता है और इस सारी चीज़ों को जो है एक C C I L I India करके है जिसको बोलते हैं, उसको काम दिया गया है किसने, आरबीआई ने, और वो उसको जारी कर।
सर स्विफ्ट इसी में होता है?
हाँ जी,
स्विफ्ट कोड इसी में होता है क्रॉस बॉर्डर में ना?
नहीं, स्विफ्ट कोड तो एक ट्रांजेक्शन कोड होता है। ये तो क्या होता है, जब आप कोई भी एंटिटीज हैं वो पेमेंट ट्रांसफ़र करता है ना, तो उनको ये बोला गया है अगर आपका एल ई आई नहीं है तो आप ये ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते, उसकी लिमिट है पचास करोड़। ठीक है, वो आइडेंटिफायर है। अगर ये बीस डिजिट का कोड आप आरबीआई से नहीं लिए हैं तो आप लीगल एंटिटी नहीं है। होता क्या है, भारत से बाहर पैसा जा रहा है और वहाँ पर कुछ और है तो उसको आइडेंटिफाई करना है, तो वो बोलता है आरबीआई से पहले आप वो नंबर ले लो। आरबीआई ने ये नंबर जो दिया हुआ है, ये legal entity identifier India limited जो एल ई I L को दिया हुआ है। हालांकि ये इसका रिकॉग्नाइज इशूअर जो होता है इसको मैं जो कंट्रोल करता है वो रिजर्व बैंक करता है। अगर पचास करोड़ सिंगल ट्रांजेक्शन या उससे ऊपर के जो है करना है तो उनको लीगल आइडेंटिटी आइडेंटिफायर लेना पड़ेगा जो बीस डिजिट का है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, Udgam portal is launched for which purpose? Anurag ji बताओ उद्गम पोर्टल किस लिए लॉन्च किया गया था? ये देखो सवाल आया अभी। <clears throat> उद्गम पोर्टल,
डिपॉजिट के सर उसमें था,
हाँ
ईफ अकाउंट वाला जो होता है ना पैसा, उसके लिए अनक्लेम्ड डिपॉजिट
इस हम्म उद्गम पोर्टल जो है लॉन्च किया गया था आरबीआई के द्वारा, और इसीलिए सवाल पूछा गया। कई बार तो उद्गम का फुल फॉर्म पूछता है, तो उद्गम का फुल फॉर्म होता है unclaimed deposit gateway to access information. क्या होगा Anurag? Unclaimed deposit
to gateway access information.
gateway to access to access information. क्या होता है, जितने भी अकाउंट्स आपके शाखा में हैं या आपके बैंक में हैं, अगर उनमें लेन देन दो साल नहीं होता है तो इनऑपरेटिव हो जाता है। अगर उनमें ट्रांजेक्शन दस साल तक नहीं होता है तो अनक्लेम्ड हो जाता है। और जैसे ही दस साल तक का ट्रांजेक्शन नहीं होता है वो अमाउंट को जो है ट्रांसफ़र कर दिया जाता है भारतीय रिजर्व बैंक को, जिसको डेफ बोलते हैं, depositor education and awareness fund. अब वो पैसा तो चला गया अनक्लेम्ड, लेकिन जिनका जिनका है, अगर किसी की डेथ हो गई तो जा सकता है, या कोई ठीक से अनसाउंड माइंड है तो ऑपरेशन नहीं कर रहा है या भूल गया है, अगर उनके क्लेमेंट हैं या वो खुद क्लेमेंट है, उसको ये पता चल जाए कि मेरा डिपॉजिट फला बैंक में था और वो आरबीआई को चला गया तो क्लेम कर सकता है। उसके लिए उन्होंने एक पोर्टल बनाया है, उद्गम पोर्टल। उद्गम पोर्टल का फुल फॉर्म है unclaimed deposit gateway to access information. तो बैंकों को कहा है जिनका जिनका पैसा आपने भेजे हैं उनके डिटेल दीजिए, हम पोर्टल में दिखाएंगे, ताकि वो व्यक्ति जिसका पैसा है वो व्यक्ति जो है वो सर्च करेगा और क्लेम करेगा तो हम आरबीआई से वापस लेंगे। इतना पैसा है कि संभाले नहीं संभाल रहा है ना।
कितना बयालीस हजार करोड़ लगभग, अगर छः महीने पहले का फिगर देखेंगे तो इतना रुपए जो है आरबीआई के पास है। अब सोचिए, वो पब्लिक का पैसा है, सरकार चाहती है कि पब्लिक को मिले। कैसे मिलेगा? या तो वो खुद व्यक्ति जिसका है वो ले जाए, या तो उसके क्लेमेंट ले जाएं, क्लेमेंट आ जाएं तो उनको चला जाएगा भारत, उनका पैसा उनके घर में चला जाएगा। यही है। इसके लिए hundred days hundred page campaign चलाया गया था ये सितंबर, जून से लेकर सितंबर में पिछले साल, जिसमें ये कहा गया था कि आप हर जिले में कम से कम उस सौ दिन में सौ लोगों को, आप एक जिले में सौ लोगों का पैसा वापस लौटाना है। बैंकर्स को एक कैंपेन दिया गया था आरबीआई के द्वारा कि आप संपर्क करिए और एक जिले में एक दिन में एक आदमी का पैसा आरबीआई से वापस दीजिए। ये बात किया किया गया था। <clears throat> चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, who is the nodal agency for implementation of PMEGP scheme?
AVIC.
PMEGP scheme जो है काफ़ी पॉपुलर स्कीम है और हमारे अनुराग जब मैनेजर बन जाएगा तो ऐसा लोन देगा। देखो सामने कितना बढ़िया दुकान खोला है खादी का, है अनुराग, है ना?
बिल्कुल सर।
अच्छा खोला है ना। और वहाँ पर खादी का और नीचे पीएमईजीपी बेनिफिशरी लिखा रहेगा और साथ ही साथ वो जिस बैंक में रहेगा, अभी कौन से बैंक में हो अनुराग?
बड़ौदा यूपी सर।
अब क्या पता इसके बाद कौन सा यूपी बैंक होगा, है ना? एक राज्य एक बैंक होगा कि नहीं अभी?
हाँ, लग तो रहा है होगा।
है, सरकार ये चाह रही है ना, क्या क्या चाह रही है बताओ? वन स्टेट,
सरकार जानी कि एक ग्रामीण बैंक एक राज्य।
हाँ वन,
तो सरकार की टेबल पे रखा है, ऐसा कुछ निकला था पेपर में।
हाँ हाँ, तो सरकार चाहती है और अभी ये बहुत जल्द अमल भी कर लेंगे क्योंकि केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने आरआरबीज को ना पब्लिक सेक्टर बैंक के पीयर टू पीयर उनकी दक्षता में कुशलता में बढ़ाने के लिए वो इनको मर्ज कर रही है। और अ, सरकार जो है वन नेशन वन ओम्बुड्समैन सब वन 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 सब वन वन पे डिपेंड मतलब ज़्यादा काम करती है। तो सरकार सबको मजबूत करने के लिए अ, केंद्रीय जो वित्त मंत्रालय है ना, उन्होंने एक राज्य एक आरआरबी की नीति को जो है इंटीग्रेटेड करना चाहती है, इंटीग्रेटेड करना चाहती है। और वो चाहती है कि उम, उनमें दक्षता में सुधार हो, पब्लिक सेक्टर जो बैंक हैं उनके बीच ठीक से कंपटीशन हो जाए। और अभी कंपटीशन तो बहुत कंपटीशन ही नहीं है समझ लो। हाँ बराबर है अनुराग, क्या क्या वजह से कंपटीशन नहीं है बताओ? कैपिटल, पूंजी की जरूरत होती है ना, पूंजी की जरूरत होती है।
पूंजी की।
फिर आपके रिस्क लेने का अ, हर चीज में तो आप सी आर ए आर है, capital to risk adequacy ratio है, तो उसके लिए पूंजी लगती है। तो इसीलिए उन्होंने एक राज्य एक आरआरबी पे विचार चल रहा है। अब जब आएगा तब देखेंगे। अभी आरआरबी अगर मौजूदा देखेंगे तो आरआरबी फोर्टी थ्री है, जिसे वो चाहते हैं कि तीस आरआरबी करना चाहते हैं, थर्टी आरआरबी।
थर्टी।
करना चाहते हैं। <clears throat> तो हम भविष्य को तो नहीं जानते, हमारा काम ये है कि आज जो हमें जिम्मेदारी दी गई है या आज जो हमें काम दिया गया उसको हम करेंगे। इसका परिणाम एक ही होगा कि एक राज्य में देखो अलग अलग आरआरबी हैं तो उनके स्पॉन्सर बैंकों का विलय किया जाएगा और किसी एक राज्य में एक स्पॉन्सर बैंक को जो ज़्यादा उसका जो शेयर होगा उसको दिया जाएगा। और इसमें यही कहा गया कि उनकी गुणवत्ता में बढ़ोतरी होगी। दूसरा महत्वपूर्ण भाग उसमें कहा गया उनकी प्रौद्योगिकी, मतलब जो टेक्नोलॉजी में सही करने के लिए और मोबाइल फिनटेक बैंकिंग जो है उसकी उपलब्धता बढ़ाई जाएगी। तो इसीलिए ही उनको ऐसा सरकार का सोचना है कि ग्रामीण स्तर में भी जो लोग वित्तीय सेवाएँ देते हैं, जैसे कि ग्रामीण बैंक है, उनको अगर मजबूत किया जाए, केंद्र सरकार राज्य सरकार की ओर से पूंजी प्रदान की जाए अच्छे से, तो वो सरकारी बैंकों को भी पीयर टू पीयर कंपटीशन में अच्छी सेवाएँ देने के लिए प्रतिस्पर्धा रखेंगे। साथ ही साथ जो वहाँ के ग्रामीण क्षेत्र के जो ग्राहक हैं उनको उन्नत किस्म के जो डिजिटल प्रोडक्ट है या उनके फैसिलिटीज़ हैं, लोन फैसिलिटी हैं, एमएसएमई है, कृषि है, इन सबको जो है ध्यान देने के लिए वो मजबूत होंगे, ऐसा कहा गया है। क्योंकि ग्रामीण बैंक में क्या होता है, प्रायोरिटी सेक्टर में ज़्यादा काम करते हैं, आपके पास मार्जिन कम होता है, आपके पास डिपॉजिट जो होंगे उनमें आप सिक्स परसेंट इंटरेस्ट देंगे और जो लोन करते हैं वो कितने टारगेट है अनुराग बताओ, आपके यहाँ टोटल प्रायोरिटी सेक्टर का टारगेट कितना है?
Sir RRB seventy five percent.
Seventy five percent है। फिर आप लोग में सेवेंटी फाइव परसेंट के चक्कर में इतनी आदत हो जाती है प्रायोरिटी सेक्टर लोन करने की कि आप नाइन्टी परसेंट तक ले जाते हो, क्योंकि इंसान क्या होता है जो जिस इलाके में जिस तरह धु, धुनी जम जाती है वही काम करता है। तो आप कहने का सेवेंटी फाइव परसेंट है, आप लोगों का देख लीजिएगा स्कोर कार्ड नाइन्टी परसेंट है, तो नाइन्टी परसेंट जब प्रायोरिटी सेक्टर में फाइनेंस करेंगे तो आपका इंटरेस्ट मार्जिन कम होता है, तो इसके लिए पूंजी आपको चाहिए होती है। तो ये सशक्त बनाने के लिए ऐसा कहा गया है। अब यहाँ सवाल है nodal agency implementation of PMEGP, उसका है खादी विलेज इंडस्ट्री कमीशन है। केवाईसी पॉपुलर सीरीज का सवाल है, बहुत ही आसान सवाल है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, what is the threshold limit for TDS on interest payment and deposit. जब भी हम बैंकों में डिपॉजिटर के इंटरेस्ट पेमेंट करते हैं तो वहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट जो करते हैं उनमें एक टीडीएस लगता है, tax deducted at source. Bank की जिम्मेदारी होती है कि इंटरेस्ट पेमेंट में टैक्स डिडक्ट करके सरकारी खजाने में टैक्स भेजना। इसकी लिमिटेशन क्या है, हमारे राज्य बता रहे हैं पचास हजार कैसे हो गया पचास हजार?
बीस लाख बोल रहे हैं श्वेता जी। हाँ बोलिए गजानन महाराज की जय, ऐसा करके बोलेंगे। हाँ राज जी, पचास हजार कैसे हो गया?
सर सर वो जो इंटरेस्ट होता है एनुअली वो पचास हजार से ऊपर होता है तभी तो उस पे वो टैक्स लगता है ना, टीडीएस लगता है ना।
हम्म लेकिन हमारे हमारे सभी सांसद तो चालीस हजार बोल रहे हैं, जो बहुमत चल बहुमत तो चलेगा ना।
वो अच्छा हाँ, सीनियर सिटीजन का सर पचास हजार है और नॉर्मल का चालीस हजार सर।
नॉर्मल कैटेगरी में सर चालीस है, सीनियर सिटीजन पचास।
हाँ हाँ।
और महिलाओं के लिए सर?
सवाल में अगर कहीं सवाल में अगर कहीं भी सीनियर सिटीजन का जिक्र नहीं है तो फोर्टी थाउजेंड टिक लगा के आ जाना। बोलिए गजानन महाराज की जय, है ना। और और अगर मान लीजिए सवाल में सीनियर सिटीजन है तो पचास हजार में टिक लगा देना। लड्डू महाराज की जय, ये तो लड्डू आप।
और अगर सर महिलाएं हैं तो कितना है?
हाँ महिलाएं, वाह, ये कौन सा नया लिया यार महिलाओं के लिए, बताओ, उनके लिए अभी ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है।
ऐसा कुछ नहीं, ठीक है।
हम्म टैक्स के लिए ऐसा डिस्क्रिमिनेशन मत करो यार। हैं, महिलाएं आजकल सबसे आगे हैं, है ना। और आ, उन उनके लिए अभी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। <clears throat> अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। अच्छा, ये तो थ्रेशोल्ड लिमिट जो पूछा गया था फोर्टी थाउजेंड, मतलब फोर्टी थाउजेंड तक टैक्स नहीं लगेगा। जहाँ फोर्टी थाउजेंड या उससे ऊपर हुआ तो वहाँ पर टीडीएस लगेगा। टीडीएस लगेगा टेन परसेंट। कितना लगेगा? Ten percent. What is the maximum investment deposit under senior citizen saving scheme? Senior citizen saving scheme, देखिए इसमें अभी बदलाव हुआ है, इसीलिए सवाल पूछा गया कि सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम जो है इसमें कितना मैक्सिमम जो है आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो ये गवर्नमेंट का स्मॉल डिपॉजिट स्कीम्स है, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम्स। साठ साल से अधिक आयु के व्यक्तियों के लिए सरकार जो है एक स्पॉन्सर्ड सेविंग रिसोर्सेज देता है। भारत सरकार ने इस योजना की जो शुरुआत 2004 में की थी और उन्होंने ये कहा था कि इसमें जो है जो भी सेवानिवृत्त होते हैं उनको आय का एक स्थिर और सुरक्षित जो इन्वेस्टमेंट दिया जाए, ये इसके लिए योजना चालू की थी। और इस योजना के तहत जो है मिनिमम डिपॉजिट जो है वो मिनिमम डिपॉजिट कर सकते हैं एक हज़ार और मैक्सिमम डिपॉजिट जो कर सकते हैं वो थर्टी कर सकते हैं।
थर्टी थर्टी लाख।
और मल्टीपल कितने में होगा? मल्टीपल कितने में? मल्टीपल भी वन थाउजेंड के मल्टीपल में कर सकते हैं। पहले ये पंद्रह लाख था जिसे बढ़ाकर तीस लाख कर दिया गया। अगर कोई साठ साल में रिटायर हुआ तो ठीक इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकता है, या कोई वीआरएस लिया पचपन साल के एज पर तो भी वो इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकता है।
ये बात कही गई है। और इसको जो है ये अकाउंट पाँच साल के लिए ओपन होता है और इसको जो है एक्सटेंड किया जा सकता है तीन साल।
तीन साल।
जान लीजिए, हालाँकि सबसे ज़्यादा सवाल पूछता है अभी थर्टी लैक्स का, तो आप लोग थर्टी लैक्स जो टिक लगा दीजिए। अगला सवाल चलते हैं, what is the full form of ASBA?
Sir hello hello
Hello, हाँ निशान जी बताइए बताइए, निशान लगाइए चलिए।
सर वो वो पाँच साल वो मिनिमम पाँच साल है उसका टेन्योर।
हम्म, मिनिमम पाँच साल है ना, फिर उसको फर्दर बढ़ाना है तो तीन साल के पीरियड में बढ़ाएगा वो।
ओके।
हम्म, मिनिमम पीरियड पाँच साल है, लेकिन अगर वो उसको एक्सटेंड कराएगा तो वो फर्दर तीन साल में एक्सटेंड कर सकता है। ठीक है, 2004 में ये योजना आई थी और ये रिवाइज हुआ इसलिए सवाल पूछा गया था। ठीक है, और इसमें जो है वो आपका जो इंटरेस्ट रेट 8.20 है, इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है अभी। कितना है निशान इंटरेस्ट रेट अभी?
सर पता नहीं है।
8.20, 8.20।
ओके।
ओके चलिए,
सर ये आर्मी के केस में
पचपन, पचपन, पचपन साल है ना।
आर्मी के केस में सर पचास साल है ना, अगर वो पचास साल में रिटायर ले लिया डिफेंस से सर तो।
आर्मी के केस में ये हाँ फिफ्टी ईयर्स है, ठीक बराबर। आर्मी के क्या होता है, अगर कोई वीआरएस लिया है तो पचपन साल, अगर लेकिन डिफेंस सर्विसेज है तो फिफ्टी ईयर्स।
हाँ पचास साल है।
ठीक है, डिफेंस सर्विसेज में है तो फिफ्टी ईयर है। और अगर
और सर इसको एक ही बार एक्सटेंड कर सकते हैं कि मल्टीपल टाइम्स?
नहीं, आप पहले कर सकते थे एक ही बार, आप मल्टीपल कर दिया, पहले एक बार था, अब मल्टीपल कर दिया, अब रिस्ट्रिक्शन हटा दिया।
मल्टीपल मल्टीपल।
ठीक है, अब मल्टीपल एक्सटेंशन कर सकता है, बराबर। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the full form of ASBA? ASBA का फुल फॉर्म, उसमें हालाँकि पूरा फुल फॉर्म नहीं पूछ रहा है आजकल, किसी एक वर्ड को पूछ रहा है, जैसे बी का फुल फॉर्म पूछ लिया। तो एसबा एक ऐसी सर्विसेज है जिसमें आईपीओ वगैरह आता है, तो इनिशियल पब्लिक ऑफर आते हैं किसी कंपनी के, तो वहाँ पर एसबा एक प्रोसीजर है, एक प्रोसीजर है जिसके माध्यम से जो इन्वेस्टर हैं वो अप्लाई करते हैं उस आईपीओ को लेने के लिए, तो उसको बोलते हैं application supported by blocked amount. मतलब जैसे ही इन्वेस्टर उसको अप्लाई करता है, अप्लाई करते ही उसका पैसा ये बॉक्स में देख रहे हो, बॉक्स निशान ये देख रहे हो, बॉक्स में पैसा बंद हो गया है ना, ताला लग गया।
जी सर।
हम्म, तो ये फोटो में जैसे है ना, जैसे मान लीजिए उसने एक लाख के आईपीओ उसका वैल्यू आ रहा है, जो उसका रेट है, तो उसमें वो ताला लग जाएगा।
जी सर।
कब तक? अलॉटमेंट तक। अलॉटमेंट हुआ तो वो पैसा डेबिट होके चला जाएगा, अलॉटमेंट नहीं हुआ तो ताला खुल जाएगा। तो ये प्रोसीजर है आईपीओ खरीदने के लिए इन्वेस्टर के लिए एप्लीकेशन का प्रोसीजर है, जिसको एसबा कहते हैं। तो जैसे ही आईपीओ खरीदेगा उसका अकाउंट जो है ब्लॉक्ड हो जाएगा Application supported by blocked amount, ताकि वो आईपीओ रिलीज होते समय सही होगा। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले पैसे दे देते थे तो कंपनी के पास जाता था, बहुत डिस्प्यूट होता था। अब बोलता है कस्टमर के पास ही रहेगा, ब्लॉक्ड रहेगा। एक अच्छी सर्विस की शुरुआत की गई, कस्टमर के हित के लिए की गई, इसलिए बार बार सवाल पूछता है। अगला निशान जी पढ़ो, क्या लिखा है सवाल पढ़ो, ये पढ़ो क्या लिखा है। <clears throat>
A note which gets dirty over time and is turn is called.
मतलब समझाइए, मतलब।
तो अगर सर मतलब यूज करते समय वो डर्टी हो जाता है और अ, मुड़ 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 के रखते हैं तो बीच से कट फट जाता है, तो उसको क्या कहते हैं?
हम्म हम्म
तो soil note sir.
Soil note कहते हैं, बशर्ते वो दो से ज्यादा टुकड़ों में न बटा हो, उसका कोई पार्ट मिसिंग ना हो। सवाल सीधा था कि कोई गंदा नोट है या मुड़ मुड़ा गया है नोट, गंदे और मुड़े हुए नोट को कौन सा नोट कहते हैं, ऐसा आया था।
मिसिंग ना हो। जी।
तो जब एग्जामिनेशन में सवाल समझ नहीं आया तो हिंदी भी देख लीजिएगा तो आपको सरल से आ जाएगा।
जी सर।
एक ऐसा नोट जो गंदा हो गया था समय के साथ और मुड़ा मुड़ा था, तो उसको क्या नोट कहेंगे। जैसा कि स्क्रीन में देख रहे हैं, ये सॉइल नोट की कैटेगरी में आते हैं क्योंकि कोई पार्ट मिसिंग उसका नहीं है। अगर पार्ट मिसिंग है तो वो म्यूटिलेटेड नोट होता है।
रिलेटेड
तो यहाँ पर आंसर होगा सॉइल्ड नोट। बहुत बढ़िया। एक ऐसा नोट जो गंदा हो गया हो चलन में या मुड़ गया हो, चिपट गया हो, ये सारे नोट जो हैं, जैसे कि ये पाँच का नोट देख सकते हैं, दस का नोट देख सकते हैं, मुड़ मुड़ा गया है, देखिए, है ना। अगला जो आपके स्क्रीन पर सवाल है, देखिए पढ़िए। As per the RBI schemes, banks are eligible for the financial incentive for providing facility for exchange of soil note. अगर आप सॉइल नोट बदलते हैं, एक्सचेंज करते हैं, तो क्या आपको इंसेंटिव मिलता है? हेलो निशान, बताओ।
दो रुपये पर पैकेट, दो रुपये पर पैकेट।
अच्छा, तो
पीस, सॉरी, दो रुपये पर पीस है सर।
दो रुपये पर पीस है। <clears throat> Soil note के केस में दो रुपये पर packet up to fifty rupees, और म्यूटिलेटेड नोट के केस में दो रुपये पर नोट। म्यूटिलेटेड नोट में क्या एजुकेशन करते हो ना आप, एजुकेशन पैसे का वैल्यू भी देते हो, पचास है तो उसका कितना परसेंट बचा है, तो इसीलिए वहां पर दो रुपये पर पीस म्यूटिलेटेड में।
पर
और सॉइल नोट में जो है पर पैकेट जो है कितना, दो रुपया अप टू फिफ्टी। अब फिफ्टी रुपीज तक इसलिए इंसेंटिव देती है ताकि आपको कहता है कि किसी सबसे ज्यादा खराब भी नोट यही छोटे नोट होते हैं, तो इसीलिए इनको जो है इंसेंटिव या बदलने में दिक्कत ना हो, बैंक, बैंक को ज़्यादा मेहनत भी लगती है, इसलिए इंसेंटिव दिया है। <clears throat> अब अगर म्यूटिलेटेड नोट की बात आती तो दो रुपया पर नोट। यहाँ पर ज़्यादातर एक सवाल और पूछता है, सॉइल नोट काउंटर में कोई आया बदलने के लिए तो कितना नोट बदलेंगे? नंबर ऑफ नोट बताइए अनुराग जी।
जी sir twenty sir maximum amount पाँच हजार
बीस बीस note.
हाँ हट पगले, बदलते ही नहीं होगे।
पर डे।
आप बोलते होगे सर कल आना परसों आना करके उसको। <laughs>
ये तो सही बात है सर।
हम्म लेकिन बदलना है हमको पर डे में एक कस्टमर बीस नोट बदल सकता है। अमाउंट कितना है?
पाँच हजार।
पाँच।
पाँच हजार।
और अगर म्यूटिलेटेड नोट लेके आ गया तो?
पांच नोट और पाँच हजार।
पाँच पीस सर। पाँच हजार।
मैक्सिमम पाँच पीस पर डे और पाँच हजार। और अगर ज़्यादा लेके आया तो? तीस
अगले दिन बुलाएंगे कि आज जमा करिए बाकी कल जमा करिए।
तो रख रख लेंगे सर, उसको बाद में बनाएंगे पैसे देने के लिए।
तीस नोट लेके आया और पच्चीस हजार, तो उसको कैसे करेंगे?
चेस्ट
उसको रख लेंगे, उसको पावती देंगे और उसको करेंसी चेस्ट लिंक ब्रांच को भेजेंगे और उसको महीने भर के अंदर उसके अकाउंट में उसको क्रेडिट देंगे, उसका अकाउंट डिटेल लेके, है ना। तो ये प्रोसीजर होता है, उसका टाइम है थर्टी डेज। तो नॉर्मली ऐसा कहा गया है जो ब्रांच करेंसी चेस्ट से लिंक नहीं है वो लिमिट उनके लिए रिस्ट्रिक्टेड है, जैसा कि हम डिस्कशन किए हैं। और अगर वो फिर भी कस्टमर आग्रह करता है कि सर आप ही बदलिए, तो आप रख लेंगे, उसको करेंसी चेस्ट लिंक ब्रांच भेजेंगे तो वहाँ से चेंज होके आएगा, क्योंकि करेंसी चेस्ट लिंक ब्रांच है वो बैंक की ब्रांच नहीं है, वो आरबीआई की ब्रांच है। आप आरबीआई ही भेज रहे हो, इसका मतलब आरबीआई भेज रहे हो, तो करेंसी चेस्ट आरबीआई की शाखा होती है, तो वहाँ भेजेंगे, वहाँ से चेंज होके आएगा। उसमें वो मतलब आजकल क्या होता है, वो चेंज होके आता नहीं है, उसमें खाता नंबर रहता है, उसके खाते में क्रेडिट हो जाता है। उसकी लिमिट थर्टी डेज है। हालांकि ऐसे तजुर्बा देखा गया है कि जैसे आप करेंसी जाएंगे तो सेवन डेज में क्रेडिट आ जाता है और अधिक से अधिक चौदह दिन में आ जाता है। <clears throat> अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर।
सर एक बार सर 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 वो सॉइल्ड नोट अगर एक्सचेंज वो एक्सचेंज नंबर होगा तो बीस और अमाउंट पाँच हजार, और म्यूटिलेटेड होगा तो पांच नोट और अमाउंट पाँच हजार।
पाँच हजार, ठीक, एक दिन का, अगले दिन फिर आएगा। हम्म मतलब क्या बोलते हैं, अ, वो डेली आएगा, डेली कर सकता है काउंटर पे। हम्म अगला सवाल आपके स्क्रीन पर देखिए, what is the penalty and non exchange of coin through bank counter. अगर आप कॉइन जो है एक्सचेंज नहीं करते हो तो पेनल्टी क्या लगेगी बताओ निशान। हम्म कॉइन लेके आता है।
बस।
सर दस हजार है।
दस हजार है। क्यों दस हजार है? क्योंकि यहाँ उल्लंघन हो गया, तो उल्लंघन हो जाने पर दस हजार। अगर सेवा में कमी पाई, आप बैंक में आया सीसीटीवी नहीं चल रहा है, सेवा में कमी पाई गई तो पाँच हजार, लेकिन यहाँ पर उल्लंघन हो गया तो दस हजार रुपया पेनल्टी है। और ये प्राय पॉपुलर सीरीज का सवाल है, दस हजार रुपया आ रहा है। अगर आरबीआई के कोई अधिकारी या नाबार्ड के कोई अधिकारी आपके काउंटर में गए और आपसे बोले सर ये नोट एक्सचेंज कर कर लीजिए, मेरा ये सॉइल नोट है, और अगर आपने मना कर दिया तो दस हजार की पेनल्टी आपको लगनी ही लगनी है। <clears throat> What is the minimum standards for the carpet area currency chest? Area of strong room vault at least कितना होना चाहिए करेंसी चेस्ट में? मिनिमम करेंसी चेस्ट का कारपेट एरिया कितना होना चाहिए, ये पूछा गया है। तो आप लोग शायद नहीं पढ़े होंगे करेंसी चेस्ट वाला वीडियो, लेकिन करेंसी चेस्ट से जुड़ा हुआ, कैश से जुड़ा हुआ जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं।
ये नहीं पढ़ा भी।
इसमें मिनिमम पंद्रह सौ स्क्वायर फीट है। कितना है मिनिमम? पंद्रह सौ स्क्वायर फीट है, याद कर लीजिए। ये पॉपुलर, जैसे आपको रूरल ब्रांच में पूछता है ना कितना स्क्वायर फीट एरिया है, तो रूरल ब्रांच का सामान्यतः 800 से 1200 स्क्वायर फीट होता है। सेमी अर्बन का हज़ार से बारह सौ स्क्वायर फीट होता है, और अर्बन का जो है पंद्रह सौ से दो, नहीं, सेमी अर्बन का हज़ार से बारह सौ से पंद्रह सौ होता है, अर्बन का होता है पंद्रह सौ से दो हज़ार और मेट्रो का होता है दो हज़ार से ढाई हज़ार। तो ठीक उसी तरह, लेकिन पॉलिसी में एग्जैक्टली भी दिया है, किसी में बारह सौ पचास भी दिया है, वो याद करना पड़ेगा आपको। यहाँ पर करेंसी चेस्ट के लिए मिनिमम बारह सौ स्क्वायर फीट, पंद्रह सौ स्क्वायर फीट बोलता है, पंद्रह सौ स्क्वायर फीट स्ट्रॉन्ग रूम का एरिया होना चाहिए। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, what is the maximum deposit in a financial year in the small basic bank deposit account? अगर small basic saving bank deposit account कोई ओपन करता है, मेरा खाता भाग्य विधाता, तो उसमें कितना जमा कर सकता है साल भर में?
वन लाख।
एक लाख रुपए जमा कर सकता है।
एक लाख।
अगर वो ई के वाई सी कर लेता है, डिजिटल के वाई सी कर लेता है, तो ऐसे खातों में लिमिट क्या हो जाती है, एक साल में कितना जमा कर सकता है?
दो लाख सर।
दो लाख।
दो लाख हो जाएगा।
चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, देखिए हैं कितना प्यारा सा ब्रांच है। मैं मतलब ऐसा फील करता हूँ या आशा करता हूँ कि आप लोगों का काउंटर भी इतना साफ सुथरा होगा ताकि आप अच्छे से काम कर पाते होंगे, है ना। What is the bank counter relationship in, what is the bank customer relationship in case of money left in bank premises by the customer? अगर कोई ग्राहक आया और पैसा जमा करने के लिए आया, अपना जमा किया, लेकिन जाते समय पर्स भूल गया, पर्स में पैसे पड़े थे एक लाख रुपए, तो पैसा छूट गया शाखा में, तो इसमें क्या क्या रिलेशनशिप होगा अनुराग, ये रिश्ता क्या कहलाएगा?
सर बैंक ट्रस्टी कहलाएगा।
बैंक ट्रस्टी कहलाएगा और कस्टमर
बेनिफिशियरी।
बेनिफिशरी, क्योंकि बड़े भरोसा करके आया भाई, ट्रस्ट है उनको बैंक पर ना, मैं जाऊंगा मेरा कोई सामान गायब नहीं होगा, मेरी चीज़ें वहाँ रहेंगी, तो ये ट्रस्ट है, तो बैंक ट्रस्टी है, क्योंकि पूरा तो ट्रस्ट पे ही काम कर चलता है। बैंक के ऊपर लोग पैसा रख देते हैं और ये भरोसा करते हैं कि मैं जब भी जाऊंगा मांगूंगा मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये रिलेशनशिप है, मतलब ये सारे टॉपिक आपको बता रहे हैं कि कौन सी टॉपिक को हमको ध्यान देना है, कौन सी टॉपिक से सवाल पढ़ना है। Relationship between bank and customer in case of money left in bank premises, that is bank will be trustee, customer will be beneficiary. अगला सवाल, who is the appellant authority in new integrated ombudsman scheme? Ombudsman schemes में अगर कोई शिकायत की जाती है और कोई अवार्ड आता है तो अवार्ड मिलने के तीस दिनों के अंदर अपील की प्रावधान है। अपील किसको की जाती है? अपीलेंट अथॉरिटी कौन है? <clears throat> कौन है अनुराग? किसको अपील करोगे?
Chief executive director sir.
ए दादा कहाँ से पढ़ लिया यार, हैं? एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, ठीक है। ऐसा तो पद नहीं होता है जैसे जो पद पढ़ा है, वैसे ज़्यादा सही है।
Sorry,
हालाँकि वहाँ ऑप्शन रहता तो सही कर लोगे, क्योंकि बस ऑप्शन में ऐसा नहीं आएगा एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर या तो डेप्यूटी गवर्नर, गवर्नर ऐसा आएगा तो आप सही हो जाओगे, चीफ तो नहीं आएगा, है ना।
लग गया sir.
एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ आरबीआई, बढ़िया। पहले ये क्या था? पहले जो था वो डिप्टी गवर्नर था, अभी ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ आरबीआई। अगला, what is the investment criteria of small MSME unit? MSME के तीन डेफिनेशन होते हैं, एक माइक्रो एमएसएमई होता है, माइक्रो, एक स्मॉल होता है।
स्मॉल एंड मीडियम।
तो हमारा तो ये अनुराग बता देगा। हाँ बताओ अनुराग, देखो
एक सर एक करोड़ और पाँच करोड़ है इस पर।
हैं ऐसा क्या जन जनता क्या कहती है?
माइक्रो का एक पाँच है, स्मॉल का दस पचास है।
दस और पचास, दस पचास।
अच्छा स्मॉल का, सॉरी, माइक्रो स्मॉल, हाँ स्मॉल का सर वो दस से पचास।
हम्म।
ये तो ये फैक्ट्री दिखाया हूँ यार, इसको देख के ही थोड़ा लग रहा है बड़ा ही फैक्ट्री होगा, है ना? बल्क बना रहा।
सर वो क्वेश्चन पढ़ने में थोड़ा कंफ्यूजन हो गया।
कोई बात नहीं, है ना। एक दो साथी आज भी गलत करके आ गए हैं, वो ऐसे ही बोल रहे थे कि सर वो थोड़ा घुमा दिया क्वेश्चन, एमएसएमई भी दे दिया और उसमें उसमें लिखा था, बोले तीनों माइक्रो स्मॉल मीडियम, और आखिरी में सवाल में पूछा था स्मॉल का कितना है, तो उसी में कंफ्यूजन हो गया। सवाल के ऊपर वाले लाइन में लिखा था कि सरकार ने हाल ही में माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस में बदलाव किए और क्राइटेरिया में, और उसमें से स्मॉल किया है, ऐसा करके पूछा। चलिए कोई बात नहीं, स्मॉल का होता है दस करोड़ इन्वेस्टमेंट और इसका टर्नओवर होगा पचास करोड़, और माइक्रो का होगा एक करोड़ इन्वेस्टमेंट, पाँच करोड़ टर्नओवर। स्मॉल का पूछा है तो स्मॉल का इन्वेस्टमेंट दस करोड़। इसका मतलब ये होता है अगर कोई फैक्ट्री, कोई उद्योग धंधा उसमें स्थापित करने के लिए उसकी लागत दस करोड़ तक है तो वो स्मॉल कहलाएगा। ये क्राइटेरिया, ठीक है अनुराग। अगर कोई फैक्ट्री बिठाने में जो खर्चा आता है दस करोड़ इन्वेस्टमेंट लगता है, और इन्वेस्टमेंट लगने के बाद फैक्ट्री बैठता है तो उसको बोलते हैं स्मॉल।
ठीक है।
और अगर दस करोड़ की लागत से कोई फैक्ट्री लगाई गई और उसका टर्नओवर होता है पचास करोड़ तो वो स्मॉल कैटेगरी में आएगा। अगर दस करोड़ की लागत से फैक्ट्री लगाई गई और उसका टर्नओवर हो गया साठ करोड़ सत्तर करोड़ तो वो मीडियम में चला जाएगा। <clears throat> तो तीन क्राइटेरिया है। माइक्रो का क्राइटेरिया इन्वेस्टमेंट का एक करोड़, मीडियम का, माइक्रो का एक करोड़, स्मॉल का दस करोड़, मीडियम का पचास करोड़। टर्नओवर पाँच गुना, गुणित पाँच करोगे टर्नओवर आ जाएगा। What is the total priority sector target for urban cooperative bank 2025-26? बताइए अर्बन कोऑपरेटिव बैंक का प्रायोरिटी सेक्टर का टारगेट कितना है?
हाँ अनुराग बताओ, आरआरबी का तो आपने बता दिया, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक का कितना है टारगेट? अर्बन urban cooperative bank का जो टारगेट है, क्योंकि ये एग्जामिनेशन था कांगड़ा सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक का था, हिमाचल प्रदेश में है, तो इसीलिए उनका टारगेट पूछा।
सर नहीं forty
ये है seventy five percent of A N B C R C O B whichever is higher. पहले ये फोर्टी परसेंट था जिसको स्टेप बाय स्टेप बढ़ाया गया, तो इसीलिए अभी ये, हाँ पहले फोर्टी था, अभी बढ़ाया गया, तो ये देखिए बढ़ाया गया, और इसी में ये फाइनल वाला टारगेट पूछा तो सेवेंटी फाइव फाइनल है, स्टेप बाय स्टेप थोड़ा सा इसको पूरा करना था।
वही मुझे फोर्टी लग रहा था सर इसीलिए। वही देख।
तो ये दो हज़ार बीस वगैरह में ये चेंज हुआ था और ये सेवेंटी फाइव परसेंट ये इसका टारगेट होगा। <clears throat> चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए। What is the fourth dose of day NRLM for SHG credit linkage? वाह, एसएचजी क्रेडिट लिंकेज मतलब आपके लिए तो प्रायोरिटी होता ही है आरआरबी के लिए, और डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक या सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक इनमें भी ये प्रायोरिटी होता है। तो जब भी कोई एनआरएलएम के तहत एसएचजी ग्रुप बनाया जाता है तो उनको दीनदयाल अंत्योदय योजना एनआरएलएम में लिंक किया जाता है। तीन महीने उस एसएचजी को बनने के बाद क्या होता है, उनको एक रिवॉल्विंग फंड दिया जाता है। पंच सूत्र का पालन करते हैं, regular meeting, regular saving, regular lending, regular recovery, regular account करने के बाद उसको जो मिलता है बीस हजार से लेकर तीस हजार तक रिवॉल्विंग फंड दिया जाता है, है ना अनुराग?
पहले
बीस हजार देते हो?
जी सर बीस से तीस हजार उसको नहीं सर।
हम्म।
हाँ बीस से तीस हजार रिवॉल्विंग फंड दिया जाता है फिर लिंकेज दिया जाता है सबसे पहले डेढ़ लाख फिर ती, दूसरे साल तीन लाख फिर छह अ, छह लाख फिर छह लाख से ऊपर।
हाँ। हम्म, क्या बात है, ये हुई सही बात है। बोलिए गजानन महाराज की जय। हैं, पूरा याद हो गया इसको। More than six lakhs to twenty lakhs, बीस लाख uh, जो है आप देते हैं। हालांकि आपकी पॉलिसी को रिफर करिएगा। दस लाख रुपए तक विदाउट कोलेटरल विदाउट मार्जिन देते हैं, बीस लाख रुपए तक विदाउट कोलेटरल देते हैं। पहले जो डोज है वो डेढ़ लाख देते हैं, दूसरा डोज है तीन लाख, तीसरा डोज है छः लाख, चौथा डोज है छः लाख से ऊपर।
छह लाख फिर छह के ऊपर। दस लाख तक कोई मार्जिन नहीं दस लाख के ऊपर दस परसेंट मार्जिन।
यस, दस परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए बोलता है, दस पर, दस परसेंट से ज़्यादा नहीं मांगना चाहिए बोलता है। What is the maximum loan to S T S C beneficiary for housing construction under differential rate of interest schemes? वाह, ये गांव का घर याद आ गया अनुराग। ऐसे घर दिखता है कि आप बैंक जाते हो तब?
गांव में?
नहीं सर, अब तो नहीं दिखते, पहले बहुत दिखते थे।
कि इनका छत में फुल क्या लगाए हैं यार, पत्थर वत्थर लगाए हैं?
छप्पर। छप्पर।
कुछ और ही लग रहा है ये छत तो। हम्म,
छप्पर लग रहा है सर।
पत्थर लग रहा है, हाँ। तो अ, ऐसा घर देख के ना आप लोग जब मैनेजर बन जाओगे तो डीआरआई स्कीम्स में इनको हाउसिंग कंस्ट्रक्शन के लिए दे देना, S T S C beneficiary है तो। अगर वो हाउसिंग के लिए लेते हैं तो उनको जो है ट्वेंटी थाउजेंड का है, अदर देन हाउसिंग है तो पंद्रह हज़ार दे सकते हैं डीआरआई। डीआरआई की खास बात यह है, इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होता है बताइए?
चार परसेंट।
चार परसेंट होता है। मतलब चार परसेंट क्या ही होता है बताइए, हैं? आप लोग तो किसान क्रेडिट कार्ड में भी चार परसेंट, यानी चार परसेंट के आसपास लगता है ना किसान क्रेडिट कार्ड में भी, अगर प्रॉम्प्ट रिपेमेंट करेगा तो। तो डीआरआई टाइप का ही हो गया। किसानों को बोलिए समय पर पैसा पटाएंगे, डीआरआई लोन लेंगे, किसान क्रेडिट कार्ड, है ना। फसल, आज फसल उगाने के लिए पैसा लिए, फसल खेत में है, फसल कट गया, पैसा आ गया, बेच के वो जमा कर देंगे, प्रॉम्प्ट रिपेमेंट करते रहेंगे और ये फायदा डिफरेंशियल रेट ऑफ इंटरेस्ट वाला चार परसेंट उनको भी मिल जाएगा, क्योंकि इंटरेस्ट सबवेंशन मिलता है। किसान क्रेडिट कार्ड में इंटरेस्ट सबवेंशन कितना मिलता है अनुराग बताओ? किसान क्रेडिट कार्ड में इंटरेस्ट सबवेंशन बैंक को कितना मिलता है?
डेढ़ परसेंट सर।
बैंक को डेढ़ परसेंट और कस्टमर को
डेढ़ परसेंट। तीन।
तीन परसेंट प्रॉम्प्ट रिपेमेंट में, है ना। तो आप सात परसेंट में इंटरेस्ट देते हो, तीन लाख रुपए का लोन है तो डेढ़ परसेंट मिलेगा आपको बैंक को, लेकिन कस्टमर को मिलेगा अगर प्रॉम्प्ट पेमेंट करेगा तो थ्री परसेंट।
तीन परसेंट।
तो कस्टमर के अकाउंट में जमा होगा डेढ़ परसेंट, बैंक के अकाउंट में जमा होगा, दोनों क्लेम करते हैं, आरबीआई से मिलता है वो क्लेम, है ना। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर देखिए।
सर किसान को फिर साढ़े चार परसेंट देना होगा क्या?
नहीं, किसान, किसान को जो हम ब्याज देंगे वो सात परसेंट की दर से देंगे, तीन लाख रुपए तक का लोन देंगे, तीन लाख रुपए तक का लोन सात परसेंट की दर से देंगे, तब जाके इंटरेस्ट सबवेंशन के लिए एलिजिबल होगा। इंटरेस्ट सबवेंशन के सरकार क्या कहती है, बैंक जो है कम ब्याज दर पर लोन दी है तो डेढ़ परसेंट सरकार देती है अपने बजट में से कि भाई बैंक ने मदद की है किसान की, मेरा किसान है, मेरे देश का किसान है, तो डेढ़ परसेंट बैंक को दे दिया। और किसान जो है समय पर पे करता है तो उसका भी भार जो है सरकार उठाती है। सरकार बोलती है किसान जो है ईमानदार है, समय पर पटा रहा है, तो उसको तीन परसेंट और देती है, वो किसान के खाते में जमा होता है। ठीक है।
ठीक है।
What is the minimum balance required for PMJDY? PM मेरा खाता भाग्य विधाता, वो हो देखिए मुस्कुराहट, इतना मुस्कुराहट देख के तो सब लिख दिए होंगे, कोई बैलेंस कुछ नहीं लगेगा <laughs> है ना, इतना कौन मुस्कुराएगा, नहीं तो है, रहा नहीं जा रहा है, है? तो
सर इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछना है कि इसमें जो रुपए कार्ड मिलता है जनधन योजना में, उसमें सर इंश्योरेंस कितना होता है?
हाँ, हम्म, दो लाख रुपए। बोलिए गजानन महाराज की जय।
दो लाख रुपए।
सर वैलिडिटी कितना है एटीएम कार्ड का?
एटीएम कार्ड की वैलिडिटी कितनी होती है?
सात सात।
पाँच साल। और आप मिनिमम पाँच साल सात साल रुपए कार्ड का वैलिडिटी आप अ, अपने कार्ड एक आध कार्ड चेक कर लेना यार कल।
सर एक्सीडेंट के केस में कितना रहेगा उसमें? मतलब एक्सीडेंटल अगर तब भी दो लाख रहेगा?
एक्सीडेंटली हो एक्सीडेंटली होता है उसमें।
अच्छा ठीक सर, मालूम नहीं था इसलिए पूछा।
हम्म कोई बात नहीं। अगर नॉर्मल डेथ हुई तो नहीं मिलेगा, है ना? एक्सीडेंटल ही होता है वो। <clears throat> हम्म चलिए, तो यहाँ पर अ, ये ज़्यादातर जो है ना एक basic saving bank deposit account का ना वैलिडिटी पूछ रहा है ना, वैलिडिटी पूछ रहा है।
Okay sir.
और रुपए के रुपए कार्ड का भी कल जाके बैंक देख लेना, क्योंकि अलग अलग वेरिएंट के रुपए कार्ड है, क्लासिक कार्ड है, प्रीमियम कार्ड है, तो उनकी वैलिडिटी दस साल भी आती है, सात साल भी आती है, पाँच साल भी आती है, तो एक बार उसकी कैटेगरी में देगा।
नहीं
हालाँकि आप ज़्यादातर जो P M J D Y खाते में देते हो ना, कल हमारा अनुराग व्हाट्सअप करके भेजेगा, ये चेक करके बताएगा, दस साल के लिए होता है शायद, है ना। अभी कार्ड तो चूंकि अपने पास नहीं है, आप देखना, मैं हो सकता है कल रुपए कार्ड आप इसमें इसको थोड़ा क्रॉप करके देखने पर पता चलेगा, या गूगल कर लेना आप लोग। मेरे ख्याल से पीएमजेडी में दस साल का होना चाहिए, कल कंफर्म कर लेना कोई भी साथी ग्रुप में। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, up to how many amounts can be sanction to SME without collateral security. जब भी हम जो एमएसएमई में लोन करते हैं तो वहाँ पर विदाउट कोलेटरल कितना रुपए का लोन देते हैं, तो विदाउट कोलेटरल जो लोन देंगे वो होगा दस लाख रुपए। ये पॉपुलर सीरीज का सवाल है, दस लाख रुपए का आप जो है विदाउट कोलेटरल लोन देते हैं। और सभी जो है इसको जो याद रखिए, ये बार बार सवाल पूछ रहा है। एक और सवाल पूछता है कितने रुपए तक के अगर गवर्नमेंट स्पॉन्सर स्कीम्स हैं उनमें प्रोसेसिंग चार्ज या कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता, उसका लिमिट है अप टू ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। मतलब सेक्टर में कितने रुपए तक के लोन में जो है कोई भी पेनल्टी चार्जेस प्रोसेसिंग चार्ज कुछ भी नहीं लिया जाता, वो पच्चीस हजार है।
पच्चीस हजार।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, the special mention accounts are usually categorized in the terms of duration. In the case of if the overdue period is between 31 days to 60 days, then it is called as which type of account?
S M A one.
SMA one. वाह अनुराग तो बोला सर यही काम तो करते रहते हैं सुबह शाम है, महीना खत्म हुआ है नहीं कि सीधे दौड़ लगाए, कहाँ है एस एम ए कितना है, एस एम ए कितना है। हम्म तो ज्यादातर कौन से कैटेगरी के एस एम ए होते हैं अनुराग, है ना? कौन सी कैटेगरी के होंगे? एस एम ए टू कैटेगरी के होते हैं ज्यादातर, ज्यादा परेशान करने वाले हैं वो एकदम अट्ठाईस तारीख को ही जमा करेंगे और माता रानी की कसम खा के बोलेंगे सर अट्ठाईस को ही करूंगा और सात आठ बजे तक कैश चालू रखना।
हाँ sir, S M A two.
ये अनुराग बैठा रहता है, घर ही नहीं आता, उस दिन क्लास मिस हो जाता है इसका, है तो वो
इसलिए कुछ दिन से मिस हो रही थी, सॉरी सर।
अब है एस एम ए वन बोलते हैं। अगर जीरो से thirty one days thirty days तक है तो उसको एस एम ए जीरो बोलते हैं। थर्टी वन से
सर लास्ट वाला क्वेश्चन थोड़ा सा हमको भी रिपीट कर दीजिए एक बार फिर से।
ये वाला बीस नंबर वाला,
नहीं उन्नीस नंबर वाला सर।
उन्नीस नंबर वाला क्या है? उन्नीस नंबर वाला तो कुछ है ही नहीं। अच्छा ये पूछ रहा है, हाँ, जब भी एमएसएमई में कोई लोन करते हैं तो विदाउट कोलेटरल सिक्योरिटी कितने रुपए तक लोन करना है। दरअसल क्या होता है, माइक जो एमएसएमई है ना, मतलब मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस इंटरप्राइज है।
नहीं ये सर ठीक है जो पच्चीस हजार वाला बताया आपने उसमें कुछ और
अच्छा पच्चीस हजार वाला ये है प्रायोरिटी सेक्टर के जो लोन होते हैं, प्रायोरिटी सेक्टर के लोन में किसी भी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लेना है, न प्री पेमेंट चार्ज लेना है, पेनल इंटरेस्ट लेना है, प्रोसेसिंग चार्ज लेना है, कुछ नहीं लेना है। उसकी लिमिटेशन है, जो ज़्यादातर पूछ रहा है वो पच्चीस हजार है ना। अगर कोई मान लीजिए किसी को पच्चीस हजार तक लोन दे रहे हो तो कुछ भी चार्ज नहीं लेना है, ऐसा बोला गया।
thank you
प्रोसेसिंग चार्ज नहीं लेना है, कोई भी पेनल चार्ज नहीं लेना है। <clears throat> चलिए, हाँ, तो स्पेशल मेंशन अकाउंट में अगर जीरो से थर्टी डेज है तो S M A zero, thirty one से सिक्सटी है तो एस एम ए वन, और सिक्सटी वन से नाइन्टी है तो S M A two category होता है। पहले एस एम ए थ्री भी होता था लेकिन अब वो हटा दिया गया। अब एस एम ए टू जो है नाइन्टी डेज तक जाता है, नाइन्टी डेज के बाद एस एम ए जो है एन पी में कन्वर्ट हो जाता है। <clears throat> तो ये आ, आज कुछ बीस सवाल ही डिस्कस कर पाए, और भी बीस सवाल है कल करेंगे, क्योंकि आज ही एग्जामिनेशन था, सवाल बनाने में समय लगता है, सवाल को देखना पड़ता है। तो एज सच देखा जाए तो इसी तरह के सवाल अभी तक को बीस सवाल हुए, और बीस सवाल भी मैं देख पा रहा हूँ, तो उस बीस सवाल में दस से पंद्रह सवाल थोड़े से दूसरे नए आए हैं जो कल हम डिस्कस करेंगे। बाकी इसी तरह थोड़ा थोड़ा सीखते रहिए, खुशियाँ मनाते रहिए, और आप जो है बढ़िया तरीके से आनंद लीजिए उत्सव का, फेस्टिवल का, और अपने पढ़ाई का भी ध्यान रखिए। आप जिसे बल से नहीं हरा सकते उसे बुद्धि से अवश्य हरा सकते हैं, और बुद्धि मिलेगी गणपति भगवान के पास, उनके आशीर्वाद से रिद्धि सिद्धि मिलेगी उन्हीं के आशीर्वाद से। तो आप जो हैं उनसे प्रार्थना करते रहिए, उनकी पूजा पाठ करते रहिए। संकट नंदन हो, हाँ जी,
सर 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 प्रॉम्प्ट पेमेंट में कस्टमर को तीन परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन मिलता है ना?
बराबर है जी, बराबर। बताओ।
और वही अभी एक दो दिन पहले अनुराग सर क्लास ले रहे थे, वो बोले कि अभी चेंज हुआ, अभी डेढ़ परसेंट हो गया है सर, ऐसा कुछ बता रहे थे।
नहीं नहीं, आपको समझने में गलती हुई होगी। डेढ़ परसेंट है interest subvention to bank on the loan.
नहीं सर उन्होंने बोला था उन्होंने बोला था जो तीन परसेंट इंटरेस्ट सबवेंशन जो तीन परसेंट मिलता है अब वो तीन परसेंट नहीं घट के दो परसेंट हो गया उन्होंने ये बोला था।
उन्होंने क्लियर बोला था सर।
हाँ तो उसको इग्नोर करो, है ना। अब वो वीडियो मैं देख लूंगा जरा, है ना, गलती हो गई होगी उससे।
ठीक ठीक है सर।
ठीक है। प्रॉम्प्ट रीपेमेंट करता है तो थ्री परसेंट मिलेगा, है ना। और इंटरेस्ट सबवेंशन जो है वो पहले दो परसेंट था, अब वो डेढ़ परसेंट हुआ फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार, अभी दो हज़ार पच्चीस तक तो कुछ नहीं बदला है, ठीक है। अभी जो है वो वही है, अगर उससे कुछ बताने में गलती हो गई होगी तो उसको भूल जाइए, ठीक है। डाउट क्लियरिंग सेशन अब
सर बैंक को मतलब साढ़े आठ परसेंट हो गया ना उसको फायदा।
किसको फायदा हुआ?
बैंक को साढ़े आठ परसेंट हो गया ना इंटरेस्ट।
हाँ, बैंक को इंटरेस्ट साढ़े आठ, बैंक को इंटरेस्ट जो है साढ़े आठ परसेंट में मिलेगा, क्योंकि हमने सात परसेंट की दर से हमने जो है कस्टमर को दिया, किसान को लोन।
हम्म।
ठीक है। तो नॉर्मली एफडी कर एफडी देते हैं छः परसेंट सात परसेंट, तो बैंक को थोड़ा नुकसान होता है, तो इसलिए सरकार ने डेढ़ परसेंट एक्स्ट्रा दे दिया, तो हमारे पास एक मार्जिन मिल गया। ठीक है। और पूछिए जरा, आज का क्वेश्चन कैसे लगा अनुराग? हम्म।
बढ़िया था सर। एक दो टॉपिक ऐसे थे जो कवर नहीं थे मेरे, कवर कर लिए।
हाँ, अभी और भी सवाल है, नए टाइप के सवाल हैं जो कल हम डिस्कस कर लेंगे, है ना।
सर नमस्ते।
नमस्ते जी।
सर ये प्रे- अगस्त क्लास की जो वीडियो है ये किसमें मिलेगी सर?
हम्म, किसकी, कौन सी क्लास की?
अगस्त की, अगस्त माह की।
अगस्त माह की वीडियो कौन अ, अगस्त माह की वीडियो मिलेगी, मैं दिखाता हूँ अभी, है ना।
जी सर।
आपको दिखाता हूँ। ये ये थोड़ा कोट पढ़ लेता हूँ, फिर ये स्क्रीन गायब कर देते हैं। गण ये देखिए हमारे गणपति महाराज के दर्शन कर लीजिए। शंकर नंदन हो, दुष्ट निकंदन हो, हे गजवंदन हो, हे गजवंदन, सबसे पहले तेरी पूजा, तुझसे बढ़कर कोई न दूजा, तूने सबको ज्ञान दिया, गणपति बप्पा मोरिया, गणपति बप्पा, तूने हमको मान दिया, गणपति बप्पा मोरिया, गणपति बप्पा। तो गणपति बप्पा, सब आनंद लेते जाइए, गीत गाते जाइए। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ कहाँ मिलेगा। तो हमारे एक साथी, कौन सा कोर्स, कौन सा आपका जो कोर्स है? <clears throat>
एमपीजीबी है सर।
एमपीजीबी है। एमपीजीबी में अपडेट नहीं हुआ होगा, मैं अपडेट कर दूँगा, लेकिन अभी मैं दिखाता हूँ कहाँ मिलेगा, है ना। तो अभी आपको दिखा देता हूँ मैं अभी साझा करके कि दूसरे लोग भी जान जाएँगे।
जी।
एक सेकंड में दिखाता हूँ आपको। बेसिक में साझा करता हूँ आपको, बेसिक स्क्रीन। ओके, डेस्कटॉप दिखाता हूँ मेरा, है ना। डेस्कटॉप दिख रहा है, क्या दिख रहा है आपको? आपको क्या दिख रहा है, कुछ दिख रहा है? ओके, ये स्क्रीन दिख रहा है आपको?
हाँ सर देख रही है।
तो यहाँ पर जाना अपने कोर्स में, यहाँ जैसे माई कोर्सेज है, तो माई कोर्सेज में बड़ौदा यूपी बैंक, ठीक है। मैं बड़ौदा यूपी बैंक का फोल्डर खोलता हूँ, कंटेंट पे जाएँगे, कंटेंट दिख रहा है?
जी। जी। हाँ सर कंटेंट पे खोल रहा हूँ पर उसमें है नहीं है।
कंटेंट में देखिए बड़ौदा 2023 24, तो 24 का फोल्डर जाएँगे तो सबसे नीचे जाएँगे ऐसे, तो 2024 के लास्ट क्लास क्या हुआ था वो मिलेगा। तो लास्ट क्लास हुआ था आपका ये 30 अगस्त को हुआ था, 4 सितंबर को हुआ था केवाईसी पॉलिसी, ठीक है, उसके बाद नहीं हुआ होगा।
जी जी।
अब आपको जाना है अगस्त का कहाँ मिलेगा, तो अगस्त का मिलेगा यहाँ पर। कहाँ पर मैं बताता हूँ अभी, अभी आपको दिखाता हूँ। जैसे ये अनुराग दिख रहा है आपको स्क्रीन,
जी सर।
ये पीडीएफ दिख रहा है, पीडीएफ, पीडीएफ जाएँगे तो अगस्त भी आएगा और सितंबर भी आ जाएगा। देखो अगस्त में कितना फाइल दिख रहा है अनुराग, बताओ अगस्त में फाइल कितना दिख रहा है? हम्म, कि कोई साथी पढ़,
अट्ठाईस अट्ठाईस है सर।
और सितंबर में
छः।
सितंबर सिक्स है।
6 है, है ना। और वीडियो लेक्चर जाएँगे तो वीडियो लेक्चर भी है, देखिए यहाँ पर वीडियो लेक्चर भी दिखाएगा, है ना। तो जन जनवरी, फरवरी, मार्च, मई, जून, जुलाई, अ- सितंबर में 5 वीडियो हैं, अगस्त में 36 वीडियो हैं, ठीक है। अब हमारे साथी बोल रहे हैं राम लखन मीना जी, क्या बोल रहे हैं? एमपीजीबी, एमपीजीबी बोल रहे हैं।
जी सर। हाँ सर, एमपीजीबी में अपडेट कर दीजिएगा आप।
हाँ, कंगन को आरसी किया, पढ़े लिखे को फारसी किया, अभी अपडेट कर देते हैं हम आपको, है ना।
जी सर। ओके।
अपडेट कर देते हैं। अब यहाँ पर पीडीएफ नोट्स डिलीट कर देते हैं सब, है ना। जा छू मंतर हो गया। और कहाँ गया? वीडियो लेक्चर डिलीट करते हैं, कर दें,
सर ये चौबीस के हैं, कब के हैं?
सब डिलीट कर दिया। अब गणपति बप्पा इसको रिस्टोर करेंगे। अभी हम हम्म, कर देते हैं, रिस्टोर कर देते हैं। अभी आप जाओ देखो अपना लॉगिन करके, सब अपडेट हो गया अब,
जी सर।
है ना।
सर इसको लैपटॉप पे देख सकते हैं क्या?
हाँ, लैपटॉप पे तो दिखा रहा हूँ, ये तो लैपटॉप ही है।
नहीं सर, एक्चुअली मोबाइल के लॉग मतलब लॉगिन, ये लॉगिन होता मोबाइल के ऐप में तो दिखता है,
हम्म,
बट हम इसको सर लैपटॉप में एक्सेस करना चाह रहे थे।
क्या करना है लैपटॉप में?
जी।
हाँ, लैपटॉप में देखने के लिए क्या करना है, लैपटॉप में जाना है।
लैपटॉप में एक्सेस।
यहाँ पर जैसे गूगल क्रोम यूज करते हैं तो क्रोम में web dot class plus dot app dot ये लॉगिन करना है, ठीक है। मैंने यहाँ क्या करना है, W E V web dot class plus dot com ऐसे करोगे तो, हालांकि मेरा लॉगिन है तो ऑटोमेटिक लॉगिन आ रहा है, आपके में आएगा, आपका मोबाइल नंबर पूछेगा, ऑर्गेनाइजेशन कोड पूछेगा। फिर यहाँ पर कोर्सेज जाना, कोर्सेज जाओगे तो ऐसा कोर्सेज दिखेगा। मेरे में सारे कोर्सेज दिख रहा है क्योंकि मैं सारे कोर्सेज खरीदा हुआ हूँ। आप एक कोर्सेज खरीदे हो तो आपको में एक कोर्सेज दिखेगा। ठीक है, मैं मैं थोड़ा
सर वो लिंक ग्रुप पे एक या एक बार फिर से रिपीट कर देते सर प्लीज।
कर देना, व्हाट्सअप करिए, सब मिलेगा जवाब, है ना। तो ये आपका स्क्रीन है।
ठीक सर।
चलिए, तो आज का सेशन अच्छा रहा, कैसा रहा सेशन बताइए देवेश जी?
बहुत बढ़िया सर।
बढ़िया रहा। ये जो सवाल है हीरे मोती जैसे हैं, इनको आपको आ, मतलब बांध के रखना है, प्रिजर्व करके रखना है।
जी सर।
हाँ राजकुमार जी, आ, कैसा रहा आज का सेशन, फीडबैक?
बढ़िया सर, बहुत बढ़िया था।
तो मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि उत्सव भी मनाना है, हर त्यौहार मनाना है, लेकिन थोड़ा समय न, दीजिए। और अ, वही रात को ही दे पाएंगे या जब भी समय मिलता है। मैं तो बोलता हूँ जब थक जाओ पूरी तरह से, आपका शरीर जो है पूरी तरह थक जाए तो वीडियो देख लो। अगर आपका शरीर थका नहीं है तो आप पीडीएफ नोट्स वगैरह भी देख लेंगे, क्योंकि जब अ, खुद पढ़ते हैं तो दिमाग लगाना पड़ता है। अदरवाइज तो आप वीडियो में तो आराम से सोते सोते भी एंटरटेन करते हुए आप लोग पढ़ जाएंगे, सीख जाएंगे। सुनना है बस, सवालों को सुनते रहिए, चीज़ें सीखते।
सर एक डाउट क्लियरिंग सेशन रख लीजिए।
डाउट क्लियरिंग सेशन रखेंगे, बराबर रखेंगे, है ना। नॉर्मली छुट्टी के दिन रखते हैं, तो एक डेढ़ घंटे की बहुत सारे डाउट क्लियरिंग सेशन रखेंगे, है ना।
जी सर।
आपके मन में कोई डाउट हो तो आप नोट करके रखिए, नेक्स्ट रखेंगे। अभी दो तीन दिन छुट्टी है ना, नेक्स्ट वीक, तब हम रखेंगे, ठीक है। चलिए, अभी दो दो बैंकों के एग्जामिनेशन और हो रहे हैं।
ओके।
एक है उड़ीसा ग्रामीण बैंक का है, और एक अ, जो है और कोई सा बैंक का हो चुका है, वो भी अभी नाम याद नहीं आ रहा है, अ, वो भी हो चुका है, उसके भी सवाल आएंगे। चलिए, सभी साथी बहुत अच्छा बहुत अच्छा बोल रहे हैं। आप सभी के शानदार कार्य निष्पादन, बेहतर स्वास्थ्य और रिद्धि सिद्धि सुख समृद्धि शांति की कामना करते हुए मैं आपसे विदा लेता हूँ। बोलिए गजानन महाराज की, लंबोदर महाराज की, लड्डू महाराज की जय।
जय। जय। जय।
नमस्कार, good night.
Thank you so much sir.